हेलो दोस्तों, मैं रोहित शंकर स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel study beyond classes में। आज जो हम देखने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, अभी तक आपने देखा था कि कुछ दिनों पहले भी एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी, तो ऑब्वियस है कि गवर्नमेंट कहीं ना कहीं एजुकेशन को लेके चेंज कर रही है। और वहीं पे ये भी ऑब्वियस था कि गवर्नमेंट एक अपडेट लाएगी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड, और वही हुआ। तो गवर्नमेंट ने लॉन्च कर दिया है CET, और बहुत लोगों के मन में कंफ्यूजन है CET है क्या। इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ, CET क्या है, कैसे कंडक्ट होगी, क्या होगा, फ़ायदे क्या है, नुकसान क्या है, सारी चीज़ें। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले CET क्या है, तो CET is a common eligibility test. अब इसको लॉन्च करने का पर्पस क्या है, देखिए अभी तक हमारे पास बहुत सारी बॉडीज होती थी जो एग्जाम को कंडक्ट कराती थी, कॉम्पिटिटिव लाइक एसएससी हो गई, आरआरबी हो गई, नहीं इंडिविजुअल बैंक के अलग एग्जाम्स होते थे। बट गवर्नमेंट से डिसाइड कि नहीं यार, अब तो एक काम करते हैं अपन एक सिंपल से एग्जाम ले आते हैं सबके लिए, और वही किया। उसके लिए इनको गठन करना पड़ा NRA का। सबसे पहले फॉर्मेशन ऑफ NRA हुआ है, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। तो NRA का फॉर्मेशन किया गया जो कि हो चुका है अब, और अब यही कंडक्ट कराई जाएगी। क्योंकि आप समझ सकते हैं कि एक रोजगार बहुत बड़ी चीज़ है, छोटे लेवल पर हम नहीं करवा सकते, तो बड़े लेवल पे करवाएंगे। इस वजह से हम इसको अभी एज अ ट्रायल ले रहे हैं और देख रही है गवर्नमेंट। इस वजह से पहले आरआरबी जो एरिया कवर किए हम लोगों ने शुरू में, that is RRB, SSC plus bank, ये तीन सेक्टर्स कवर किए हैं गवर्नमेंट ने। तो शुरू में जो CET का फेज होगा इन्हीं के लिए होगा। हाँ, हो सकता है इन फ्यूचर एक्सपोजर देखने को मिले हमें, ये स्टेट पे भी एप्लीकेबल होना शुरू हो जाएगी, स्टेट कंडक्टिंग एग्जाम्स, फिर आपको यूनियन पे भी क्या पता अफेक्ट कर दे, अपन कुछ नहीं कह सकते अभी क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है ये। तो चलिए सर, कितनी बार होगी, तो साल में होगी ये टू टाइम्स, मतलब twice in a year, it will conducted twice in a year, साल में दो बार होगी। अब साल में दो बार होगी, जैसे मान लीजिए एग्जाम है कैसे, मैं बताता हूँ। इट्स लाइक प्रीलिम्स, आपने ये क्वालिफाई कर लिया नाउ अब जो आगे का फेज होगा, आगे का जो लेवल होगा आरबी आरआरबी का, वो आरआरबी अपने हिसाब से कराएगा, एसएससी अपने हिसाब से कराएगा और बैंक अपने हिसाब से कराएगा। फॉर एग्जाम्पल एसएससी का आपने सीजीएल दिया, ठीक है, सीजीएल में आपको पता है प्रीलिम्स होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है, तो ठीक है, तो हमने प्रीलिम्स हो गया, प्रीलिम्स आपका CET हो गया। इसके बाद आप क्या देंगे, एसएससी का मेंस देंगे और मेंस के बाद आपका इंटरव्यू। मतलब फर्स्ट फेज तो सबके लिए कॉमन होगा CET के नाम से, और इस CET के बाद इंडिविजुअली ये बॉडीज अपने एग्जाम को कंडक्ट कराएंगी।
पांचवी चीज़ जो देखने को मिलती है, जो इसका स्कोर कार्ड होगा बेटा, that will be valid for 3 years. 3 साल तक इसका स्कोर कार्ड वैलिड, वैलिड होगा। तो ये बहुत अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है कि 3 साल तक आप होगा, आपने प्रीलिम्स निकाला, मतलब CET की एग्जाम निकाली और आप रेस्पेक्टिव एग्जाम जहाँ पे भी आपको देनी है आप आराम से 3 साल तक उसके मेंस की तैयारी बखूबी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, अब इसके फ़ायदे क्या हैं, तो हमें मेन तो फ़ायदा देखना है। सबसे पहली चीज़, आपका टाइम बच रहा है, आपका पैसा बच रहा है, और एक यहाँ पे आपको मिलेगी कंसिस्टेंसी। आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा कि यार ये एग्जाम का फॉर्म निकला है, वो निकला है, भर दो, ये कर दो। आपका टाइम बच रहा है। आप एग्जाम को फर्दर देने के लिए जाते थे, इधर उधर भागते रहते थे, कितनी दिक्कत होती थी, अब वो दिक्कत सारी दूर हो जाएंगी, क्योंकि अब CET से आपके ये तीनों सेक्टर्स तो कवर हो रहे हैं। हाल फिलहाल तो ये तीनों सेक्टर्स कवर हो रहे हैं, बट होपफुली कि इन फ्यूचर काफ़ी चीज़ों भी एक्सप्लोर होती जाएंगी और CET के अंडर में आती जाएंगी। तभी ये ट्रायल बेसिस पे हो रहा है, देखते हैं ट्रायल बेसिस पे गवर्नमेंट कितना करती है कितना नहीं। जैसा कि आपने देखा कि मैंने थंबनेल पे बताया भी था, परीक्षा एक नौकरी अनेक, तो ये अपने आप में ये CET उस चीज़ को बहुत अच्छे से जस्टिफाई कर रही है, क्योंकि एग्जाम सिर्फ गवर्नमेंट एक कंडक्ट कराई है, लेकिन हमें नौकरी की अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी है। तो होप सो आपको इतनी चीज़ समझ में आई होगी। और 2021 से government will start working on it, और अब ये जो 3 सेक्टर्स हैं ये इसी में कवर किए जाएंगे CET के through. So wish you all the very best. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार शेयर ज़रूर करना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना, और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि हम आपको ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स देते रहेंगे और सारी चीज़ क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, प्लस एकेडमिक्स भी मिलेंगी आपको। So thanks for watching and stay connected. Thank you.